कुछ रोज पहले जब श्रद्धा वालकर हत्याकांड की खबरें हमारे सामने आई थी तो मानो ऐसा लगा था कि जुर्म की सारी हदें अब पार हो चुकी हैं। लेकिन अब जो खबरें आपके सामने आएगी इस वीडियो के जरिए, उसमें आपको ऐसा लगेगा कि जुर्म की ये एक एक्सट्रीम लेवल तक पहुंच चुका है। जी हां, हम आपको एक ऐसे LIVE IN पार्टनर के बारे में बताने जा रहे हैं जो हाल में सुर्खियों में बना हुआ है, जिसने अपने पार्टनर को पहले मारा, बेरहमी से कत्ल करने के बाद उसे कुकर में उबाला, यहां तक कि उसको टॉयलेट में उसके बॉडी पार्ट्स को फ्लश करने की भी कोशिश की गई, उसको बकायदा मिक्सी में पीसा भी गया और उसको कुत्तों को भी खिलाया गया। दरअसल हम बात कर रहे हैं आरोपी मनोज साने के बारे में, जिसकी जिसकी खबरें हाल में सुर्खियों में बनी हुई है। मनोज साने इस वारदात में कामयाब हो पाता उससे पहले ही मौका वारदात पर पुलिस पहुंच जाती है और मुन और मनोज साने को पुलिस हिरासत में ले लेती है। फिलहाल मनोज साने पुलिस कस्टडी में है। तो इसी बीच में एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि आखिर जिस युवती का उसने कत्ल किया, इतनी बेरहमी से उसे मारा, वो कहां से उसके अटैच में आई और उसका बैकग्राउंड क्या है। तो आपको बता दें कि जिस युवती का वहां पर कत्ल हुआ है उसका नाम है सरस्वती वैद्य। सरस्वती वैद्य बत्तीस साल की थी। सरस्वती का बचपन महाराष्ट्र के अहमदनगर में लहाना गांव में बीता था। आपको बता दें कि सरस्वती के मां-बाप नहीं थे, यानी वो एक ऑर्फनेज में बड़ी हुई थी। साथ ही आपको बता दें कि सरस्वती ने केवल दसवीं तक पढ़ाई की थी। सरस्वती का बचपन अहमदनगर की जानकीबाई आप्टे बालिका आश्रम में बीता था, लेकिन यहां से उसकी लाइफ में नया मोड़ तब आया जब नौकरी की तलाश में वो मुंबई गई। उसके बाद वो वहां पर मुंबई पहुंचती है, एक नौकरी की तलाश करती है और उसके बाद जैसे ही मुंबई पहुंचती है उसके बाद वो इन्फॉर्म करती है घर वालों को कि मैं यहाँ पे काफ़ी खुश हूँ और मैं अपने मामा के साथ वहाँ पे रह रही हूँ। और इसी बीच उसकी मुलाकात होती है मनोज साने से। आपको बता दें साल 2014 से लगाकर मनोज साने और जो सरस्वती थी वो दोनों रिलेशन में थे और जो मनोज साने का जो पर्सनालिटी थी वो काफ़ी मिस्टीरियस थी। लाइक like, uh, मैं आपको मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मनोज साने था उसका जो कैरेक्टर था वो काफ़ी रहस्यमयी था। बाकायदा उसके पास अच्छी वेल्थ थी, वो काफ़ी फिल्दी रिच था, बट फिर भी वो एक पाँच हज़ार रुपए की जॉब करता था, जो कहीं ना कहीं बहुत सारे सवाल किस हर किसी के जहन में खड़े करेगी। साथ ही आपको बता दूं कि जो मनोज साने था वो एक किराए के मकान पे रहता था और बाकायदा जब उनकी और जो सरस्वती की रिलेशन थी तो वो भी काफ़ी मिस्टीरियस थी, क्योंकि उसकी एज से मनोज साने थी वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। साथ ही आपको बता दें कि जहां जिस फ्लैट में मनोज साने का कत्ल किया गया वहां पे मनोज साने पिछले करीब तीन सालों से रह रहा था। बहरहाल इस केस से जुड़े जो भी ज़रूरी अपडेट्स रहते हैं crime tak पर आपको यूं ही पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद।